तो गाइस यह सैंड डून्स नूप्रा वैली के बाकी रोड ऐसा है बाकी सर बताएंगे तो आप क्या बताते हो किस टाइम आना चाहिए सबसे पहले तो आप कैमल राइड के लिए जाए यह यह आपके हुंडर में है अचा जी और वहां पर आप नौ से बारा पहुंचिए तो तीन बजे के बाद साड़े तीन बजे के बाद पहुंचिए साथ बजे तक जी तो कैमल राइड होती है इन बेट्वीन लांच टाइम जी बारा बजे से लेके साड़े दीन बजे तक तो उस वक्त कोई फाइडा नहीं जाके वहां पर इस टाइम पर जाए जिडूर मोनेस्ट्री सर किने वजे कवर करनी चाहिए हो यह आप कवर कर सकते हैं यह सर का बोलने का मलना है अगर आप पर निंग लें से चल रहे हो जिसने करनी हो यहां सकता है रिवर आफ्टिंग का मज़ा ले सकते हैं बड़ी ही एडवेंचलस होती है जी सर बबत मज़ा आता इसको बड़ी है जी सर इस टाइम हम नुबरा वैली से जा रहे हैं पैंगोंग लेक की तरफ और तब से लेकर आब हमार कोई पहली जो पड़ अधरल तो पार्डी एसने का नीचे कहते हुआ नीचे काटव में था रोड घचे था अधर था था थोड़ा रोड थीक है थोड़ा उसला बड़ा है जो जो नुबरा वैली जो स्टार्टिंग का जाए क्या आँछा है जो आँ, जो अंधर मल्लोकी जाम पर कैमिल राइट ह सबसे इरिया है सबसे प्लांटेशन होई है त्रेस की आपको पीच वीच में दिख रही होगी तो देखते हैं आज टेका होगा कल सवेरी हम पैंगोंग लेक जाएंगी और कल ही हमने बापिस भी जाना है तो आपको पीच वीच में बताते रहेंगे तो गैस नजारा देख लो अगले तक कोई अपनी होगी गाइस दिन तक कोई अपनी होगी गाईस दिन तेरह चे दोजार वाई और टाइम होगा सबसात और ऐसे टाइम इस जगह पर हम खाली अरिये दूर दूर तक कोई नहीं है अभी गाड़ी गही है यहां से तो देख लो कैसा रस्ता है तो बैस देख लो नजारा कैसा है कान से गुचर रहे हैं अ हरा कि आई राज यहां फुल मून नाइट है ई इस में अज देखिया और विल्कुल रोड जो है मकं की तरह रोड है और हम खट-खट से ओके जा रहे हैं जो यह आप देखने हैं अभी थोड़ी देर में पहुंचने वाले हैं इस तो तो बहुत ही प्यारा राइम देखिए कुछ दिखा भी है हाँ में आपर कुछ गीदरड डिखा फोक्स फोक्सॉ दिर्श नहीं जोब नी बज़र है रुक जाओ जोड़के ऊफ पत्थर पहर रुख दू है पस्ट्तल रोग दो जल्दी हम अपनी लोकेशन पे पहुंचेंगे और अंदेरा बड़ा ज्यादा है फिर भी चांदनी रात है तो हमारे को दिक रहा है इस वक्ता बाहर भी सर क्या बोलना चाहते हो देखिए अभी तो हम पूशिश कर रहे है कि पैंगॉंग पहुंच जाने लिए लगवक दस के दूर्बुक तीन किलोमेटर है भी तो दूर्बुक से चालीस लगवक 40 किलोमेटर होगा तो जलो कुशिश करने है रास्ता क्लियर है उंडर से सर किने वज़े चले थे हम लगवक पांस अभांस के असपास तक तो पैमल राइडी हुई थी हम एक्चेंज कर वे थे हैं सब पांच होगे थे गाइस फाइड पर चले है वहां से और कल आते थे तो कल बड़ा ट्राफिक और टाइम और अबेस्ट रोना था इसकर करके हम रात व रात ही आगे शाम और शाम ही सोरी और मैं और सर रेकुमेंड करेंगी कि शाम को ना आया जाए इस रोड से हो सके तो दिन से निकल जाए दिन में भी नायज है मैं वही बोलता हूं कि बारिश वाली दिन मत आना बूल के भी इस रोड से जो कि आपको अंदर वैली उन्दर से लेकर आपको पैंगों के लेक्र जोड रहे हैं तो आपको अपको एल्प मिल सकती है परन्तु इस रोड पे कोई है नहीं जी और यह क्या अर्मी एरिय दो नहीं है टाइम हो रहा है आठ पच के तीस मिनट एट थटी और हम पोंच चुके हैं तो हम पैंगोंग लेक नहीं गए क्योंकि सुना है कि पैंगोंग लेक में बड़ी ठंड होती है इस टाइम तो इस करके हम दूर्बुक में रुक यहां स एक गंटे का रन है स्वेरे हम उठके सोच रहे हैं कि प्लान है हमारा चार बजे उठेंगे और पांच बजे तक जब संराइज होता है तब पैंगोंग लेक सबसे अच्छा नजारा होगा उस टाइम का तो उस टाइम वहां होंगे उसके बाद बापिस यह आना पड़ेगा यहां से लेक लिए रस्ता है लेक वहीं से हम सिध्य मनाली के लिए निकलेंगे कली तो आज हमने बहुत लंबा सफर तै किया है कि हम ले में सवेरी उठे थे सङंगम वियू के बाद हम गर्द्वारा के उसके बाद लिएफ इसके बाद हम वहां से खरदुगला के लिए निकल पड़े हम नुबरह वले के लिए निकले नुबरा वैली में हमने उस टाइम पहुँचे जब कैमल राइड की लांच था याद रखना कहा है कि कैमल राइड का लांच बारा से लेकर 3-3 तक तो इसलिए बारा बज़े से पहले पहुँच जए नुबरा वैली में और हमारे को फिर साठें तीन बज़े नंबर पड़ा ह हमारा और चार के वजे हमने कैमल राइट किया है फिर हम गोंपा भी गे थे वहीं पे खौकसर में उसके बाद हम वहां से निकल चुके हैं पांच बजे निकले थे यहां के लिए और टामली पोँचे है हमारा अधा दिन बच गे अब आगी की इंफोमिशन में आपको देता र अजब एट को से रवाट बाइस